आज मैं आपको माचिस से रॉकेट बनाना सिखाता हूँ लेकिन कुछ साउधानियों का आप ध्यान रखें यदि आप इसे ट्राइ करते हैं तो आप इसे किसी बड़े के साथ में करें और खुली जगा पे करें सबसे पहले हम इस रॉकेट को बनाने के लिए अलुमिनियम फॉइल लेते हैं फिर मैंने एक साइज काट कर रखी 5 सेंटीमेटर 11 सेंटीमेटर फिर 3 सेंटीमेटर सेम साइज लेकि हम फॉइल पे लेते हैं फॉइल से इसको मेश डाउन करते हैं इसे फिर हम काटना चालू करते हैं ये कॉइल काट ली है अपने कुछ इस तरीके से कटिए इसे हम रिपिल या फिर इसको ड्राइवर की मदद से रोल करते हैं इसे केरफुली फटेना नॉर्मली इस तरीके से हम रोल करते हैं दीरे-दीरे हमने फॉइल को फॉल्ड कर लिया है अब हम इसे केरफुली निकालते हैं फॉइल फॉल्ड होके हमने इसको इदर रख दिया अब हम माचिस लेते हैं माचिस की दो श्टिक लेते हैं इसकों सीजर से कट करते हैं यह हमारे रॉकेट के लिए इन धन का काम करेंगे इन दोनों को लेते हैं फिर जो हमारा कट करा हुआ हिस्सा है गा माचिस की लकडी का उसको हम इसके ठीक अपोजिट इससे में से डाल देते हैं हम उपड़ से जो माचिस की तुपड़ेस पे इंसर्ट कर रहे हैं जो डाल रहे हैं वो नीचे ना गिर जाए इसको डालने के बाद में हम इसको हलके हलके धीरे धीरे से दवाते हैं बिल्कुल केरफुली यह फट ना जाएं इदि यह फटा तो इसके जो प्रेशर है वो पूरा बाहर निकल जाएगा अब हम केरफुली यह लखडी को निकाल दिया है अब हम एक सुई लेते हैं इसको इसके लेवल के साथ सिर्फ बार एक साथ जब तक होना जाए जब तक इसको हम रोल करते हैं यहां पर हमारा रॉकेट तयार रॉकेट तयार हो गया है लांच पेड भी चाहिए हमें लांच पेड बनाने के लिए एक बॉक्स लेते हैं जिसके हैड़ दो सेंटीमेटर के लगबग जिसके हैड़ है उसके बीच में हम केंडल लगाते हैं केंडल लगाने के बाद में हमने यहां पर पहले से ही एक छेट कर रखा है उसमें हम विश्वी डाल देते हैं इसको बैलेंस कर दिया अब हमारे रॉक्टिट को लगाते हैं जॉंच पेड पे इससे सिफ्ट करके नीचे उपर हम कर सकते हैं पेले भी मैंने आपको बताया था हम कि यह आप आपके घर के अंदर ना ट्राय करें इसके लिए हम एक कोपन एरिये में चलते हैं जहां पर हम इसे ट्राय करके बताएं हम सेफ एरिये में आ गए हैं हमारे रॉक्ट के लिए मुम बत्ती को जलाते हैं तो आप सिफ्ट करते हैं जला दिया है हमार रॉक्ट इस तरिके से दस से पंदरा फिट तक दूर जाता है प्रेंट्स आइ रिक्वेस्ट यू प्लिस दोंट राइ अट होम थैंक्स तो वाचिंग इस वीडियो प्लिस सब्सक्राइब एंड लाइक इस वीडियो एंड शेर यूर कमेंट